गुड मॉर्निंग प्यारे विद्यार्थियों, गायत्री विद्या मंदिर उच्च माध्यमिक विद्यालय SANCHORE के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। प्यारे विद्यार्थियों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा एट्थ की संस्कृत व्याकरण क्या कारक प्रकरणम भाग एक। इन्हीं प्रकरण के साथ में मैं mukesh kumar वर्मा। तो आइए प्यारे विद्यार्थियों, आज का प्रकरण अपना आरंभ करते हैं। तो सबसे पहले हम इस प्रकरण को अच्छे प्रकार से समझेंगे और उनके बाद में हम अपनी कॉपी के अंदर में सुंदर लिखावट में लिखेंगे। आइए प्यारे विद्यार्थियों, आज का प्रकरण अपन आरंभ करते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, आज का जो प्रकरण है अपना वह है कारक प्रकरणम। तो देखिए, कारक प्रकरण के अंदर कारक शब्द के उत्पत्ति कैसे हुई, कारक शब्द जो कैसे बना है। तो कारक शब्द के अंदर क्री धातु के अंदर नवुल प्रत्यय के योग में या नवल प्रत्यय को जोड़ने पर क्या शब्द बना है, कारक शब्द है वह बना है। क्री धातु में नवुल प्रत्यय जोड़ने पर, नवुल प्रत्यांत पर क्या बना है, कारक शब्द। तो प्यारे विद्यार्थियों, अब हम पढ़ते हैं कारक की परिभाषा। कारक की परिभाषा, वाक्य में जिसका क्रिया के साथ संबंध होता है, यानी कोई भी वाक्य हो उस वाक्य में क्रिया के साथ में जिस शब्द का संबंध होता है उसे हम क्या कहते हैं, कारक। जैसे मोहन ईश्वरम नमति, मोहन ईश्वर को प्रणाम करता है, तो यहाँ पर क्रिया क्या, नमति, नमस्कार करना, प्रणाम करना। तो इसके साथ संबंध किसका है, एक तो मोहन का है और एक किसका है, ईश्वर का। तो देखिए प्यारे विद्यार्थियों, मोहन और ईश्वर जो हैं दोनों यहाँ पर क्या है, कारक बने हुए हैं। तो ये क्या क्या हो गए, कारक। तो देखिए अब हम इसको और समझते हैं। इस वाक्य में मोहन और ईश्वर का संबंध नमती क्रिया से, अतः मोहन और ईश्वर दोनों ही क्या है, कारक है। मोहन क्या है इसमें, कर्ता कारक है, और ईश्वर इसमें क्या है, कर्म कारक। अब देखें हम पढ़ते हैं कारकों के भेद एवं प्रकार, कि कारकों के कितने भेद होते हैं, कारकों के कितने प्रकार होते हैं, उनके बारे में हम जानते हैं। तो देखिए प्यारे विद्यार्थियों, संस्कृत व्याकरण के अंदर जो है वो कारक कितने प्रकार के होते हैं, कारक छह प्रकार के होते हैं। उनमें देखिए पहला जो है कर्ता कारक, दूसरा जो कारक है वह है कर्म कारक, और तीसरे नंबर पे करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक और अधिकरण कारक। ये क्या हो गए, कारकों के भेद या कारकों के प्रकार। अगला देखें, अब हम पढ़ते हैं कारकों का चिन्ह और कारकों के अंदर लगाई जाने वाली विभक्तियाँ। तो देखिए संस्कृत भाषा के अंदर एक से लगा करके आठ तक क्या होती है विभक्तियाँ? प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी और संबोधन। यहाँ तक क्या होती है इनकी विभक्तियाँ। तो उन्हीं विभक्तियों के आधार पर ही क्या होते हैं, ये कारक होते हैं। तो देखें कर्ता कारक, जिसका कारक की पहचान का एक चिन्ह होता है वह कर्ता का क्या चिन्ह है? नहीं। कर्म का चिन्ह है को। कर्ण का जो चिन्ह है वह है से या द्वारा। संप्रदान के लिए अपादान का सिंबल क्या है, निशान चिन्ह क्या है, से अलग होने के अर्थ में। संबंध, संबंध को कारक नहीं माना गया, विभक्ति के आधार पर इन्हें जोड़ा गया है। तो संबंध का, की, की या रा, रे, री। अधिकरण का है मैं, पे, पर और संबोधन का क्या है ए, ओ, आर है। तो इन्हें इसको आप ट्रिक के माध्यम से इसको आप आसानी से याद कर सकते हैं। तो देखें कर्ता ने कर्म को करण से द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से अलग होने के अर्थ में संबंध का, के, की, रा, रे, री, अधिकरण में, पे, पर, संबोधन हे, ओ, अरे। इस प्रकार से भी हम इन्हें आसानी से याद कर सकते हैं। तो देखें अगला हम इसको अब हम पढ़ते हैं कारक में। पहला जो हमारा कारक है वह कौन सा है? कर्ता कारक। कर्ता कारक। तो देख कर्ता कारक क्या है? किसी क्रिया को करने वाले व्यक्ति को, किसी कार्य को जो भी व्यक्ति कर रहा है उस कार्य को करने वाले व्यक्ति को हम क्या कहेंगे? कर्ता। कार्य को करने वाला है तो वो क्या है? कर्ता। और इसका चिन्ह जो अभी पढ़ा अपन ने वो क्या था? नेम। कर्ता में प्रथमा विभक्ति का प्रयोग होता है, यानी कर्ता कारक के अंदर कौन सी विभक्ति का प्रयोग होगा? प्रथमा विभक्ति का प्रयोग होता है, जो अभी हमने तालिका के अंदर देखा। उदाहरण देखें, जैसे राम ग्रामम गच्छति, राम गांव को जाता है। सीता पुस्तक पढ़ती है, सीता पुस्तकम पढ़ती, सीता पुस्तक को पढ़ रही है। बालका धावंती, बालक क्या कर रहे हैं? दौड़ रहे हैं। अगला देखें, मनोहर उपवनम गच्छति, मनोहर उपवन को जा रहा है। कृष्ण फलम खादति, कृष्ण फल को खा रहा है। तो प्यारे विद्यार्थियों देखें यहाँ पर इन वाक्यों को वापस पढ़, पढ़ देखते हैं अपन। राम ग्रामम गच्छति, राम ने गांव जाने का काम कौन कर रहा, कौन कर रहा, किसने किया? राम ने।
तो देखिए प्यारे विद्यार्थी, इसका चिंबल है ने है, तो बार बार ने आ रहा है। राम ने गांव जाने का काम किसने किया? राम ने। पुस्तक किसने पढ़ी? सीता ने। दौड़ कौन, दौड़ने का काम किसने किया? बालकों ने। बगीचे में कौन गया या बगीचे में किसने गया? तो किस लिए कौन गया था बगीचे में? मनहर। बगीचे में जाने का काम किसने किया था? मनहर ने। फल को किसने खाया था? कृष्ण ने। तो इस प्रकार से ने जो है वो बार बार इस में सबके लिए प्रयुक्त हो रहा है। तो कर्ता का संबंध किससे है? प्रथमा विभक्ति से, प्रथमा विभक्ति से है और इसमें ने चिंबल आ रहा है। तो यहाँ पर कारक कौन सा हो रहा है? कर्ता कारक हो रहा है, यानी प्रथमा विभक्ति का प्रयोग किया जा रहा है। तो समझ में आ गया होगा प्यारे विद्यार्थियों। तो इन्हें आप भी इस प्रकार से और भी समझने की कोशिश करेंगे। तो देखिए अब हम पढ़ते हैं दूसरा कर्म कारक। क्या पढ़ते हैं? कर्म कारक। कर्ता जिसको बहुत चाहता है, कर्ता जिससे अधिक प्यार करता है, जिससे बहुत चाहता है, उसे कर्म कारक कहते हैं, उसे कर्म कारक कहा जाता है। और कर्म कारक की हमेशा द्वितीय विभक्ति होती है, तो इसमें द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। इसका चिन्ह क्या है? को। तो देखिए किस प्रकार से आ रहा है बार बार को। देवदत्त हरिम भजती, द्वितीय विभक्ति का प्रयोग हरिम। यहाँ हरि जो है वो क्या है? कर्म है। क्या है? हरि है वह कर्म है। देवदत्त भज रहा है, किसको भज रहा है? कर्म क्या कर रहा है? तो हरि को भजने का, तो हरि क्या हो गया यहाँ पर? कर्म हो गया। इसी प्रकार राम विद्यालयम गच्छति, राम विद्यालय को जा रहा है, तो इसका चिन्ह क्या है? को कर्ता ने क्रम को, राम विद्यालय को गच्छति यानी जा रहा है। कहाँ जा रहा है? विद्यालय को जा रहा है। कौन जा रहा है? जाने का काम किसने किया? राम ने। राम में कौन सा है? कर्ता कारक। विद्यालय आएगा तो कौन सा कारक हो गया? क्रम कारक। तो देखें मोहन पुस्तकम पढ़ती, मोहन पुस्तक को पढ़ता है, पढ़ने का काम किसने किया? मोहन ने। कर्म किया क्या? कर्म किया है उसने पुस्तक को पढ़ने का। बालक सिंहम पश्यति, बालक शेर को देखता है, तो क्या रहा? सिंहम, शेर को। बालक ओदनम खादति, बालक जो है वह चावलों को खा रहा है, चावलों को खा रहा है। कौन खा रहा है? खाने का काम किसने किया? बालक ने। क्या खा रहा है? ओदनम, चावलों को, यानी कि द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जा रहा है। अगला देखें, यशोदा गीतम गायति, यशोदा जो है वह गीतों को गा रही है, यशोदा गीत को गा रही है। क्या गा रही है? गीत, गीत को। अगला देखें तो यहाँ पर कर्म के योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जा रहा है। अगला देखें इसके इसी प्रकार उपविभक्ति के आधार पर देखें तो अभित ये जो शब्द हैं इन शब्दों का मेल होने पर भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। अभित जिसका अर्थ है सामने, उभयत दोनों ओर, परितः चारों ओर, सर्वत्र सभी ओर, दिक धिकार है, सम्या पास में, निक्षा समीप में, हा अफसोस प्रति। और इन शब्दों के योग में भी या इन शब्दों का योग होने पर भी हमको चिन्ह का उपयोग नहीं होने पर भी, अगर वहाँ पर चिन्ह को नहीं दिखाई दे रहा है, को का प्रयोग नहीं हो रहा है और इन शब्द आ रहे हैं तो इन शब्दों के योग में भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। तो इन शब्दों को हमें याद रखना होगा कि कौन-कौन से शब्द हैं इनके योग में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग हो रहा है। तो देखें यहाँ पर ग्रामम अभितः नदी अस्ति, अभित के योग में ग्रामम में किस कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया गया? द्वितीय विभक्ति का, क्रम के योग में। तो देखिए ग्रामम अभितः नदी अस्ति, ग्राम के सामने क्या है? नदी है। कृष्णम उभयत ग्वाला अस्ति, कृष्ण के दोनों ओर क्या है? ग्वाले हैं। ग्रामम परितः वृक्षा सन्ति, उभयत के युग में यहाँ पर द्वितीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है। परित यानी चारों ओर, वृक्षा यानी पेड़, संति यानी है। ग्रामम गांव के चारों ओर पेड़ हैं, तो परित के योग में यहाँ पर द्वितीय विभक्ति क्रम कारक बन रहा है। इसी प्रकार देखें दिक तवाम, तवाम में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग धिक के योग में, तो वह क्या है? धिकार है। नगरम सर्वत्र वनम अस्ति, सर्वत्र के योग में नगरम में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है। सर्वनगरम सर्वत्र वनम अस्ति, नगर में सभी जगह क्या है? वन है। बालक विद्यालयम प्रति गच्छति, बालक विद्यालय को, विद्यालय के प्रति है, वह विद्यालय को जा रहा है। तो विद्यालय प्रति के योग में विद्यालय के अंदर द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया गया है, कर्म कारक बन रहा है। ग्रामम सम्या विद्यालयो अस्ति, गांव के इस नज़दीक में क्या है? विद्यालय है। तो ग्रामम में द्वितीय विभक्ति सम्या शब्द का प्रयोग होने पर हुई है। हाँ सठम, सठ के प्रति अफसोस है हाँ, यानी अफसोस हाँ के योग में छठम शब्द के अंदर भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया गया है। इनके अलावा और भी इसका रूल्स है, वो भी देखते हैं अपन। इस कर्म कारक के अंदर अधि सिंह स्थासाम कर्म सूत्र के अनुसार अधि सिंह आस्थासाम क्या है, एक अधि सिंह स्थासाम एक सूत्र है जो इस कर्म सूत्र के अनुसार भी अधि उपसर्ग पूर्वक, यानी इन शब्दों के आगे जब ये अधि उपसर्ग इन शब्दों के आगे अधि उपसर्ग के जुड़ जाने पर जो शब्द बने हैं इनके योग में भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो देखें सी धातु में क्या बना है, अधि उपसर्ग जुड़ने पर अधिशेते, अधि सोना, अस अध्यास्ते, अधि उपसर्ग जुड़ करके स्था अधितिष्ठति, उपवस उपवस्ति और अधि में वस क्रिया के योग में अधिवस्ति के, इनके साथ भी ये भी जो बताए हैं इन शब्दों इन क्रियाओं के आगे अधि उपसर्ग जुड़ने पर इनके योग में भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर भी कर्म कारक बनता है। तो देखें राजा सिंहासनम अधितिष्ठति, राजा अधितिष्ठति शब्द आया इसलिए क्या आया, सिंहासनम में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया गया है। राजा सिंहासन पर बैठे हुए हैं। सिंह वनम अधिशेते, शेर वन में क्या करता है, सोता है। शेर जंगल में सोता है, अधिशेते यानी सोता है। तो अधि के सेते के योग में वनम में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया गया। हरि वैकुंठम अध्यास्ते, हरि वैकुंठ में रहते हैं, भगवान वैकुंठ में रहते हैं। तो अधि उपसर्ग आस धातु अध्यास्ते के योग में यहाँ पर भी द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया गया है। वनम में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया गया। उपवस्ति शब्द आने पर सिंह वनम उपवस्ति, शेर जंगल में रहता है। अब देखें हरि वैकुंठम अधिवस्ति, हरि वैकुंठ में रहते हैं, हरि वैकुंठम अधिवस्ति यानी रहते हैं, निवास करते हैं। तब भी देखें यहाँ पर भी द्वितीय विभक्ति का वैकुंठम में प्रयोग हुआ है अधिवस्ति के योग में। तो प्यारे विद्यार्थियों, इन शब्दों को आप अच्छी प्रकार से समझेंगे और इन धातुओं को समझ करके फिर आप अपनी कॉपी के अंदर इन्हें लिखेंगे। तो मैं आपसे उम्मीद रखता हूँ कि आज के इस वीडियो के अंदर आपको जो ये कारक हैं वह समझ में आ गया होगा। तो प्यारे विद्यार्थियों, मिलते हैं अपन अगले वीडियो में। धन्यवाद। आज के इस प्रकरण को आप लाइक करना नहीं भूलें, आप इन्हें लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।